इन इस वीडियो वी गोना डिसकास अबाउट इस्टेंस ट्रेवल इन एनथ सेकंड तो हमारा जैसे कोशन आ जाते है कि एक बोडी है हमारी वह 10 सेटेंट से चल रही है और वह 10 सेकंड तक चलती है तो वहां पर उसने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया तो मुझे इसी हमारा कोशन आ जाए कि जो हमारा सब्सक्रावल किया तो हमारा यह जो फोर्मूल है इसे इसी फोर्मूले की हेल्प से भी निकाल सकते हैं जैसे हम निकाल सकते हैं सबसे पहले 5th second तक का निकाले और फिर निकाले हम 7th second तक का और 7th वाले में से 5th का माइनस कर दे क्या जाएगा हमारा 6 second का लेकिन इससे हमारा इतना correct answer नहीं आता है और यह हमारा जो method है यह भी हमारा lengthy पड़ते है second method आता है हमारा distance 7th second का जो हम अभी formula drive करने वाले वह वाला यह हमारा बिल्गु simple formula होता है इसमें क्या होता है एक formula आएगा हमारा उसमें हम जो हमारा time है जो हमारी speed है उसकी value रख देंगे और value रखने के बाद हमारा direct answer आए जाएगा क्या distance travel in a second means उस formula की है से क्या निकाल सकते है distance travel in a second किसी भी second में किसी बोडी ने किसी कोई भी object रहा कितना distance travel को हम simply निकाल सकते हैं तो हम इसको समझते हैं सबसे पहले देखते हैं हमारी कोई बोडी है वह से इस पॉइंट से पॉइंट से जाकती है S N distance फिर अगर हम अगर कोई बोड़ी इस पॉइंट तक करती है उससे एक पॉइंट पहले तक वो कितना distance कर देगी यहां तक S N कर रही है तो एक पॉइंट पहले S N-1 कर लेंगी अगर होगा हमारा हमाराway कि有一 स्ट कितना होग तो which हमारा हम पता है उससे एक पहले क्या एक अग्यगा máximo आगीगा यहां तक कितना स्ट पॉंट से करेंच प्रेंगे एस फोंट से हो जाएगा हमारा एस एन वी और यहां से यहां का हो गया स फवाले k पॉंट तक हो गाईए स पार्ट आता है यह मान लेक्ट है हम अपना एस एनत मींस इस यह हमारा वो सेकिंड का वो पार्ट है जिसमें अपने डिस्टेंस ट्रेवल निकालना चाहते हैं इस डिस्टेंस ट्रेवल निकालना चाहते हैं इस डिस्टेंस ट्रेवल निकालना चाहते हैं इस डिस्टेंस ट्र होता है वेलेस्टे इस इकलो टो डिस्टेंस तेवल अपोल टाइं तो वेलीस्टी इस इकलो तो हमारा डिस्प्लेस्मेंट अपोल टाइम यह हमारा प्लस AT is equal to DX upon DT और जो ही हमारा DT नीचे है side इसकी multiply कर देते हैं इस side simple विल्गूल हम simple हमारा यह method है इसमें हम कर देते हैं U DT plus ATDT is equal to DX simple हम इसमें multiply किया अब हम करते हैं इसका integration integration करने के लिए पहले हमें अपना एक sign लगाना होगा second step हमारा जो हमारी आपके हैं जैसे हम लगाते हैं अपना यहां पर on integration सबसे पहले हमें लगा देते हैं sign U DT plus A T DT is equal to D X तो हमने integration का sign लगा दे आप हमें रखनी है limit limit सबसे में होती है हमारी limit की हमारा lower limit है और जो हमारी upper limit है वो कितनी है limit लगते हैं जो हमारा D के बाद जो भी वैली होती है उसको तो यहां पर है T T मतले हमारा time तो time हमारा कहां से कहां तक change हो रहा है हम कहां तक जा रहे है तो हमारी upper limit कहां जो final limit होगी वो क्या होगी T और कहां से जा रहे हैं यहां तक हम जा रहे हैं और यहां से हमें निकाल ला है तो यह तो हो गया हमारा T और T से एक पहले क्या है हमारा T minus 1 means अगर यहां पर 5 है तो इससे एक पहले क्या होगा 4 तो अगर यहां पर T है तो इससे एक पहले क्या है हमारा T minus 1 तो हम रख देते t-1 to t, यह हमारी आ जाती है limit और यहाँ पर भी क्या है हमारा dt, dt मतलब हमारा time तो t-1 की t तक, और distance कहां से कहां तक travel हो रहा है, distance हमारा 0 से हमारा s तक travel हो रहा है, तो 0 to कर देते हैं अपना s, इसमें आता है अब हमारा जैसे हमने अपना integration कर दिया, integration का first part हमने sign लगाया, second हमने अपनी limit है, जो हमारी lower limit है, upper limit है, उसको हमने रख दिया है इसमें, अब हम करते हैं इसको solve, solve करने का हमारा first step आता है, सबसे पहले जो भी हमारे constant terms होती हैं, जैसे u हो गया हमारा a हो गया, जो भी हमारी constant terms हैं, उनको हम भाहर ले लेते हैं, integration sign से, तो हमने य वाला formula लगेगा, x की power is equal to x की power n plus 1 upon n plus 1, वही हमारा formula लगता है, जैसे यहाँ पर आता है हमारा t की power 0, तो t की power 0 का हो जाता है, t की power 0 plus 1 upon 1 plus 1, तो यहाँ पर आता है हमारा t की power 1, और यहाँ पर हमारा t की power 1, t की power 1 का हो जाता है, हमारा t की power 1 plus 1 upon 1 plus 1, means t square upon 2, तो यहाँ पर जैसे X की 1, तो यहाँ पर आ जाएगा X की 1, implies 0 पिलस 1 उपन 1 पिलस 1, तो 1 की नीचे रखे न रखे है हमारी एक ही वैल्यू है, तो इसे हम स्वोल करते है जैसे सबसे पहले रखते हैं अपनी अपर लिमित, T की जागा रखते हैं अपना T minus जो हमारी lower limit है means T minus 1 तो minus T minus 1 तो यहाँ पर हमारा minus S की वज़ी से जो हमारा bracket के अंदर का यह T minus 1 आता है इसका sign change जाता है तो यहाँ पर आजाता है हमारा T plus 1 plus जो हमारा यह 2 भार है यह भी तरह से constant है हमने इसको भी भार ले लिया तो A upon 2 यहाँ पर भी हम पहले रखते हैं T square की जहींगा रखते हैं T तो यहाँ आजाता है हमारा T square minus T minus 1 का whole square is equal to यहाँ पर आजाता है S T minus 0 means हमारी upper limit minus lower limit तो हम इसको solve करते हैं यहाँ से T कर जाता है positive है एक negative है तो आजाता है शिर्फ हमारा u plus a.2 और हम जब इसको solve करते हैं तो जिसे t square minus t minus 1 का whole square हमारा यह वही बन जाता है a minus b का whole square means a square plus b square minus 2a भी उसको solve करने के बाद हमारा यह आ जाता है 2t minus 1 जो हमारा अंदर का part है इसको solve करने के बाद डारेक्ट आ जाता है हमारा 2T-1 is equal to 0 हमारी अड़ जाती है STS और इसको मगर बिल्कुल करेक्टरी फोर्म में लिखके तो आ जाता है हमारा STS is equal to U plus A by 2 2T-1 means जो STS means distance travel in nth second यहाँ पर आ जाता है हमारा n कोई भी हमारे जो nth second पर जितना भी distance travel गया वो निकलेगा हमारा U plus A by 2 2T-1 means use की initial velocity एसको जिस भी acceleration से हमारी चल रही है और T मतलब किस टाइम पर हम निकालना चाहते हैं जो भी हम T निकालना चाहते हैं उसको यहाँ पर रख देंगे और nth हमारी उस nth second में हमारा जो distance travel है वो हमारा आ जाएगा इसको लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करते वक्त जो हमारा notification बहल है उसको प्रेक्स करें वह ओल पर किलिक कर लेना